देखिए, Hathras की बेटी को न्याय दिलाना कोई राजनीति नहीं है। पूरा देश एक साथ खड़ा है, पूरा देश चाहता है कि बेटी को न्याय मिले, उन दरिंदों को फांसी हो। और मुझे शर्म आती है कि अब केंद्रीय भारतीय जनता पार्टी के जो केंद्रीय नेता हैं, केंद्रीय मंत्री हैं, वो भी योगी सरकार की बचाव में उतर आए हैं। वो कह रहे हैं मीडिया को नहीं रोका जा रहा। अरे मीडिया के लोगों को पीटा जा रहा है, उनको गांव में नहीं घुसने दिया जा रहा है, सभी चैनल दिखा रहे हैं। क्या भाजपा के नेता बंधे भी हो गए हैं? टीवी नहीं देख रहे हैं, सोशल मीडिया नहीं देख रहे हैं? मुझे लगता है कि उनको अपने कान का और अपनी आंखों का इलाज कराना चाहिए और इस इमरजेंसी के खिलाफ योगी सरकार के खिलाफ बोलना चाहिए। देखिए, लोकतंत्र में विपक्ष जो होता है वो सरकार का आईना होता है। आप विपक्ष के नेताओं को धक्का मारेंगे, गिरा देंगे। एक सांसद को एक आईएएस किस तरीके से गिरा के लात मार रहा था। योगी जी, आप अपने दिन भूल गए, सदन में किस तरीके से रो रहे थे, और आज जब खुद आप मुख्यमंत्री हैं तो दूसरे जनप्रतिनिधि को, दूसरे सांसद को आप आईएएस से पिटवाएंगे। ये लोकतंत्र का चक्र है, ये घूमता रहता है। ऐसा कोई काम मत करिएगा कि दोबारा सदन में आपको रोना पड़े। देखिए, निर्भया के बाद मुझे लगता है कि इस बेटी के लिए पूरा देश खड़ा हो गया है। पूरा देश बेटी के पक्ष में है, केवल भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के लोग नहीं हैं। तो ये तो साफ हो गया है कि भाजपा बलात्कारियों के साथ खड़ी है, भाजपा दरिंदों के साथ खड़ी है, भाजपा बेटी को न्याय नहीं दिलाना चाहती है। और पूरे देश के साथ-साथ दुनिया में इसकी चर्चा है कि किस तरीके से वो सरकार जो निर्भया के समय, निर्भया के समय तो आप अच्छी भूमिका में थे, आप देश के साथ खड़े थे, लेकिन Hathras की निर्भया के साथ आप चुप हो गए। आपका मौन ये साबित करता है कि आप दरिंदों की मदद कर रहे हैं और दरिंदों के पक्ष में खड़े हैं।
क्या आप पर भी बरपा है जालसाजी का कहर? सपने टूटे आपके, न घर के न घाट के। क्या आप भी हुए हैं धोखाधड़ी के शिकार? भेजिए अपनी आप बीती लूटघर एट TV9.com पर। देखिए रोज रात साढ़े नौ बजे फिक्र आपकी।